नमस्कार दोस्तों, वेलकम तो आर चैनल, सिबल इंजिनेर्स पॉइंट, चलिए फिर से हम बात करते हैं बेटा, गेट के प्रिपरेशन की बारे में, उसके बाद में मैं टॉपिक स्टार्ट कर दूँगा, गेट, ग्रेजुट अप्रिटूट टेस्ट इंजिनेर्स जो आप लोगों के लिए प्रिपरेशन के लिए यूज़ करने वाला हूं, तो आप लोग ध्यान से सारे वीडियो लेक्ट्र मेरे देखीएगा, आपको काफी मज़ा आएगा, इंट्रेस्टिंग होगा, सभी सेशन, सारे सेशन होगे, वो इंट्रेस्टिंग होगे, और काफी साथी साथ में बटा, इस बार मैं थोड़ा सा पैटर्ण चेंज कर रहा हूं, पैटर्ण यह होगा कि मैं निविर्कल लोगगा, जो गेट एक्जाम्स में आपको पूछा गया, तो उससे आप लोगों को पैटर्ण भी समझ में आजाएगा, कि किस पैटर्ण में एक्जाम् काफी समय वेस्ट हो जाएगा बाकि आप अपने से भी मेहनत कर सकते हैं है ना जितनी ज़्यादा मेहनत करेंगे उतने इस पूर अच्छा होगा वह आप पे डिपेंड करता है तो चलिए बिटा आपके स्क्रीन के सामने फर्स्ट कुस्ष्ण आ रहा होगा इसे नोट कीजिए देख लीजिए क्या है उसे अच्छे से नोट करना है मैं इसको साल करके मताओंगा साथ ही साथ उसकी कंसर्ट भी मैं आपको समझाते चले चले जाओंगा क्वेश्ण आपने लिख लिए होगा क्वेश्ण आपको है कि 20 mm आपका डायमेटर यहां का दिया है और यहां से यहां तक जो सेक्शन हो टेपड का मतलब होता है कि एक सेक्शन जो होगा यहां एक्सियल लोड आपका होता है यहां पर अलॉट होता है यहां पर टेंसाइल फोर्स आपका होता है यह का जो नेचर होगा फूर्स हम एजूम करके चलते हैं तो यह मेरा 35 किलो न्यूटन का लोड लगाव होगा है तेल साइल लोड होगा विकॉस की खींचेगा और यहां पर यह उपर में यह देटेस लाइन होगा यहां पर फिक्स है यह खींचेगा तो इस पोर्शन में भी और दोनों कॉस्टर में क्या होगा और होगा और रॉड़ी सेक्शन में कैसा उगा प्यटा वी प्पोर्स होगा तो यहां पर कितना कि तरहीन यहां पर मिरा एक्षिन आएगा तो रिएक्षिन कैसे आएगा यहां पर इस तरह से आजाएगा आरा कि वेटन इतना पर стать फोर्स उत्रह अपकोट फॉर्स इसिवींक में अपर 35 किलो नूटन हो जाएगा अब मैं सिग्मेंट में यह ब्रेक करता हूं यह मेरा eb सिंग्मेंट में साइट पोर्स अदल था थर्टी पाई तो इसको बैले सब्सक्राइब कि आपको सिंप्लिफाई करना तो फैसन ने तो सिंप्लिफाई करना है तो में यह एक्षिए इसको थोड़ा सा ओरिजन्टल मेंबर करके हैं अब इसके सेंटर में रखा में रखा है तो न लगा तो टो टिफाइब को टूटल कितना लगा थी फाइब वह देखिए विए इस तरह से यह किलोनुटन में किलोनुटन यह भी टेंसाइड है फीचा जा रहा है मतलब यह पॉजिटिव टेंसाइड होगा तो बड़ा असान है ना इस से इस मेंबर की जो लेंद्ध है वेटा 1.5 फीटर है इसकी कितनी है आपका 2 मीटर है दोनों की लेंद्ध आपके पास अवेलेब इस सेक्षन का कितना होगा यह इस एंड का deflection कितना होगा इस इस अका deflection कितना होगा कि मैंने दिपोर्स लगाया हूं तो यह पॉइंट डिप्लेक्ट होगे कितना नीचे आएगा या डिफॉर्मेशन होगे कितना नीचे आएगा चेंजिन लेंद एक्स्टेंशन साटनिंग काड्राक्षन इफ्लेक्षन इस एंवर्स होगे इंगा मिनिक से मोगा इस अब वर्क कि क्या deformation होगा इसमें भी deformation होगा इसमें भी deformation होगा तो deformation is equal to ध्यान से देखी कि वैटा डेलल is equal to होता है डेलल या delta is equal to आप लोगोंने formula पड़ा होगा PL upon 8 this is my simple formula लेकिन यह formula है यह formula कहां use होता है जहां पर आपका section uniform हो plus prismatic हो prismatic मतलब circular section triangular section square rectangular section these all sections are called prismatic section और uniform हो कहीं पर भी change ना होगा जो diameter होता है या cross section होता है वो किसी भी point पर change नहीं होता है तो वो होता है मेरा uniform section uniform section के लिए यह मेरा deformation का formula है यह लगपांड यह external load है applicable होता है और बेटा जहां पर uniform नहीं हो consider करते हैं यह uniform section नहीं है इस मैं tapered section और circular tapered section के लिए जो formula होता है विए deformation का delta is equal to वो होता है पोर पी यह अपन पाई e d1 d2 this is my formula for tapered section circular tapered section understand please circular section के लिए जो deformation का formula होगा और पोर पी अपन पाई e d1 d2 d1 d2 क्या होगा smaller and bigger diameter है तो यहां smaller diameter 10 mm हो गए यहां और कितना है 20 mm है just put this all data in deformation formula and get delta is equal to यहां क्या हो जाएगा delta 1 plus delta 2 यह delta 1 हो गया और यह delta 2 हो गया है ना आप लोग इसको आरेंज कर लेज़ेगा sequence में चीक है यहां पर delta 1 is equal to PL upon a uniform section है यहां से आतक तो यहां पर यह formula लग जाएगा यहां पर को सा इस सेक्षन में यह formula हो जाएगा 4 PL upon 5 ED दोनों में elongation हो रहा है देख लिए यहां से पता चल जाएगा क्योंकि मैं सेप्रेट सेप्रेट कर दिया 35 यहां पर भी 30 पाई है यहां पर भी हमां दान से आफ दोगे हैं मैं यहां से ड़ेल्टा इसे नहीं करना ब्रप्रव मेरे पास क्या और यहां पर क्या हो जाएगा यहां पर क्या हो जाएगा इसका क्रॉस सेक्षिन एडिया कुछ और होगा तो यहां पर यह ना लिक्के में क्या लिखूंगा पाई कि दी वन दी टू लिखूंगा कुट करूंगा मैं इसको प्लेंग कर रहा हूं आपके लिखेंगा और यहां कितना हो जाएगा फिक वेलू थर्टी पाई इंटू एलमन कितना है वन पॉइंट फाइव मीटर में रखने हो मिटर में ठीक है अब यह किलो नुटर में देखिए धिया खुता वहां एक कितना है इंटू औरियो पोड़ू प्लास यहां टेंटू इसक्षिं तो जाएगा प्रक्राइबर क्षिट्र वच्च कुछ फॉर इंटू यहां भी फिटी बाइगा इन्टू लेंग टिफाइब इंटू 10 to the power कितना हो जाएगा 6 डिवाइड बाई कितना हो जाएगा पाई पाई है तो पाई ए की वैल्लू कितनी है बटा 2 इंटू 10 to the power 5 इंटू 10 to the power 5 इंटू 10 कितना है 10 D2 कितना है 20 फूट कर दो इन वैल्लू को answer लेके आए बड़ा simple है कोई दिक्त नहीं यह मेरा solution हो जाएगा यह deflection आएगा एक पॉइंट जो है यह वागा जो section है वो इतना कितना mm सिफ्ट होगा यहाँ पर मेरा answer आ जाएगा यहाँ पर मेरा answer आ जाएगा किसमें आएगा बटा mm में answer आ जाएगा ठीक है तो इसे नोट किजिए फटा फट लोट के बेटा इसे नोट कर लो बड़ा आसान है इसका answer होगा 9 mm और इसका answer होगा बेटा 6 mm ठीक है उनका और दोनों के add कर देते हैं तो मेरा answer होगा इसको मैं तो अच्छे से लिख दे रहा हूँ देख लीजिगा इदर उदर हो सकती है यहां से यहां से यहां तक जो होगा यह डिल्टा क्यों जाएगा नाइन एमें पिप्टीन एमें के बराबर डिप्लेक्ट हो जाएगा तो इस तरह से मुझे एक कुश्चन सौर्ड करना था काफी इसी है आप लुक समझ गए होंगे स्ट्रेस क्या होता है ओस अपार फॉर्स डिया पोर्स नहीं होता है राजिस्टिक प्रश पर उंट यू अर्या आप लोग पता होका अना स्ट्रेस Bened Color प्रजाने तूर्सा क्या होटा है इसके लिए एलिया नूट कर लीजी आक्चे से इनको समझ लीजी सारी चीजों को कि कैसे हम स्वाल करेंगे यह कुर्शन आया था था 2015 में तो यहाँ पर दो फार्मुले लगने वाले थे एक तो पील अपन ही और फूर फील अपन पाई डिवर्जी तो एक साथ दोनों को आपको लगाना था और किस तरह से लगाना है वह नेक्स्ट वीडियो में इसी सब्जेक्ट के बारे में लोग आपके वीडियो साथे रहेंगे तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए कॉर्शन के साथ नए कलसेट्ट के साथ